Hello dear students, welcome to ATP Star, the super learning platform. कैसे हो guys? Hoping that all of you are well and taking care of yourselves. So guys, सबसे पहले जो जो सेशन में आता जा रहा है लाइक बटन जरूर दबाएं। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया press the bell icon along with the subscribe button as well. So guys देखो यार, जेईई मेन का फेब अटेम्प्ट हो गया है, मार्च अटेम्प्ट हो गया है। अब हमारे दिमाग में बहुत सारा you know हलचल चल रही होगी। क्या चल रही होगी कि यार एक तो ये है कि यार अगले अटेम्प्ट्स, उसके अलावा कई स्टूडेंट जो ट्वेल्थ क्लास में उनके बोर्ड एग्जाम भी हैं, जेईई एडवांस है और कुछ स्टूडेंट्स का बिटसैट एंड डब्ल्यूबीजेई का एग्जाम भी होगा। तो यार बहुत चल रहा है कि कैसे प्रिपरेशन को मैनेज किया जाएगा और मार्च के रिजल्ट क्या रहेंगे, यानी परसेंटाइल में क्या वेरिएशन रहेगा। तो ये सारी कश्मकश जो है उसका सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको मैं बताता हूं एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन फॉर दो स्टूडेंट्स जिनको एक ऐसे ऑर्गेनाइज्ड कोर्स की तलाश है जिसकी हेल्प से अगला सारे attempts JEE main as well as advance पूरी प्रिपरेशन उनकी मैनेज हो जाए और वो उस पूरे कोर्स पे डिपेंड हो सकते हैं। अगर उसको वो फॉलो करते हैं तो वो अपनी परसेंटाइल को तो बूस्ट कर ही सकते हैं, प्लस जेईई एडवांस में भी एक अच्छा रैंक सिक्योर कर सकते हैं। ओके गाइस, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आरबीसी 3.0 बैच ATP STAR का स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटिएथ मार्च से, यानी कल से स्टार्ट हो रहा है। So I think it can be really helpful for you. आप अगर कोटा आ सकते हैं तो हमसे डायरेक्टली पर्सनली पढ़ सकते हैं। अगर कोटा नहीं भी आ पाएंगे तो आप ऑनलाइन आरबीसी 3.0 में एनरोल कर सकते हैं यूजिंग ATP STAR वेबसाइट और ऐप से आप जा सकते हैं। कोटा कोर्सेज में जाएंगे, वहां आपको आरबीसी 3.0 बैच मिलेगा, वहां से आप एनरोल कर सकते हैं। हो सके तो कल तक आप एनरोल कर लीजिएगा क्योंकि उसके बाद fee hike will take place. And, uh, ये नंबर भी दिया हुआ है, कोई भी अगर आपकी क्वेरी फिर भी रह जाती है आप इस नंबर पे व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। ओके गाइस, तो देखिए अब हम बात करते हैं marks vs percentile. यार देखो पिछली बार अगर हम बात करें, मतलब अगर हम फेब अटेम्प्ट से कंपेयर करें तो फेब अटेम्प्ट में 99.9 परसेंटाइल के लिए, 99.9 या उससे अबव परसेंटाइल के लिए काफी सिग्निफिकेंटली हाई स्कोर हमें करना पड़ा था। स्टूडेंट्स को बहुत हाई स्कोर करना पड़ा था। रीजन आप जानते हैं कि पेपर का डिफिकल्टी लेवल मतलब इजी टू मॉडरेट आया था, तो हम लोगों ने भी एक्सपेक्ट किया था उस समय भी कि ये पेपर हाई स्कोरिंग है तो जो परसेंटाइल है रिलेटिवली वो बहुत हाई मार्क्स पे भी कम आएगी। लेकिन अगर हम मार्च की बात करें तो मार्च में पेपर का लेवल सिग्निफिकेंटली हाई आया है, स्पेसिफिकली मैथमेटिक्स में काफी हाई आया है, तो ओवरऑल भी पेपर का लेवल पहले से सिग्निफिकेंटली इंक्रीज हुआ है। यानी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं जी जो भी स्टूडेंट अगर 235 240 इसके बाद स्कोर कर रहा है तो they can expect a percentile of 99.9 plus. अगर हम 99 प्लस की बात करें तो 99 प्लस, देखिए स्लॉट वाइज भी it can depend a little, लेकिन स्लॉट्स में अगर हम देखें इन जनरल मैथमेटिक्स जो है वो लेंथी एंड टफ आया है, depending on the student as well, students को अलग अलग फील होता है, लेकिन ओवरऑल टफनेस लेवल इंक्रीज हुआ है। तो 99 परसेंटाइल में, uh, 195 से ऊपर you can expect कि आपका 99 परसेंटाइल तो आ ही जाएगा। उसके अलावा 98 से 99 परसेंटाइल अगर हम देखें तो 178 या 180 के अराउंड से 195 में हम ये 98 से 99 परसेंटाइल हम एज्यूम कर सकते हैं। क्योंकि देखो ये जो पूरा एनालिसिस है, ये पूरा समरी है उस एनालिसिस का जो हमने किया है हमारे बहुत सारे स्टूडेंट से बात करके, प्लस पुराने अटेम्प्ट जो हैं जैसे फेब अटेम्प्ट में जो रिजल्ट आया था उसके बेसिस पे, ठीक है ना। लेट्स सी कि कितना एक्यूरेट हो पाता है, पर ऑब्वियसली ये पूरा टीम ATP STAR का एनालिसिस है, तो ये लाइक uh, हमारे ओपिनियंस है, है ना, किसी पे बाउंड नहीं है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स मैंने देखा है जिनके स्कोर कई बार काफी कम होते हैं तो वो बेचारे परेशान हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं कि सर आपने तो बहुत हाई स्कोरिंग बोल दिया, पेपर तो बहुत टफ था। तो यार देखो एक्चुअली पेपर तो टफ था, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन चॉइसेस भी तो मिली थी, ठीक है ना। और जैसे जैसे अटेम्प्ट में आगे बढ़ता है, जैसे फेब से मार्च आ रहे हैं तो स्टूडेंट्स की तैयारी भी पहले से बेटर होती जाती है, तो सारे फैक्टर्स कंसिडर करने पड़ते हैं, है ना। उसके बाद अगर हम बात करें 95 अबव 95 टू 97 तो 150 मार्क्स के आसपास 150 से 165 हम ये परसेंटाइल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Okay guys, so this is the you know overall summary of marks versus percentile. आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपने मार्क्स एंड क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं परसेंटाइल, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, ठीक है ना। और अगला वीडियो आप क्या चाहते हैं ATP STAR टीम की तरफ से, मेरी तरफ से, वो भी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बता सकते हैं, लेकिन ये जरूर आप बताइए। और आपने अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें, एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe the channel right now. And that is it for this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and keep preparing well.